News Star विनायक भारत में आपका स्वागत है। आइए बढ़ते हैं।
शहर में अच्छी बारिश की कामना को लेकर महापौर जगत बहादुर सिंह अन्नू परियट जलाशय पहुँचे, जहाँ उन्होंने हनुमान जी की विधि विधान से पूजन किया और शहर में अच्छी बारिश और सुख समृद्धि की प्रार्थना की। महापौर ने कहा कि मानसून की कम सक्रियता पर चिंता जताते हुए कहा है कि बारिश कम होने से शहर में पेयजल का संकट हो सकता है, इसलिए अच्छी बारिश का होना अति आवश्यक है। पर्यट जलाशय का निरीक्षण भी किया और जलाशयों में पानी की उपलब्धता की जानकारी ली। Bureau report, Jabalpur.
पता नहीं आज पर्यटन में किस संदर्भ में
परंपरागत तरीके से पर्यट में हमारे बजरंग बली जी हैं, उनकी और जल की पूजा हम लोग हर वर्ष करते हैं इस कामना के साथ कि आने वाला जो हमारे दिन है, इसमें बहुत अच्छी बारिश हमारे शहर में हो। हमारा जो परियट जलाशय है, ये परियट जलाशय हमारी फुल कैपेसिटी तक 30 फीट हाइट तक हमारा ये भर जाए, जिससे कि साल भर बहुत अच्छा पानी हम लोगों को जबलपुर शहर को मिले। परियट जलाशय से हम लोग पानी रांझी के बहुत सारे क्षेत्रों में, मड़ई, बिलपुरा के क्षेत्र में, कांचघर के क्षेत्र में कई टंकियाँ हम लोग जो हैं उसको भरते हैं और इससे हज़ारों की संख्या में लोगों को यहाँ से परियट से पानी जाता है और लगभग सौ वर्ष से ज़्यादा यहाँ हो चुके हैं और इसके निर्माण के बाद से लेके अभी तक और जब से हम लोग देख रहे हैं तब से ये परंपरा है कि हम लोग यहाँ पर हर वर्ष पूजन करते हैं अच्छी बारिश के लिए और हमारा ये अच्छे से भर जाए उसके लिए हम लोग प्रभु की पूजा करते हैं।
शहर में जो आबादी है उसे पर्याप्त जलापूर्ति यहाँ से मुहैया होती है। लगभग कितनी क्षमता का ये है और कितना पानी अभी शेष है इसमें?
पर्याप्त क्षमता आज भी पर्यट के पास है, छः से सात फीट पानी आज हमारे पास है और बहुत आराम से पंद्रह बीस दिन पच्चीस दिन तक हम लोग पानी एरिया जो हमारा सप्लाई होता है वहाँ पे दे सकते हैं। पिछले वर्ष से थोड़ा सा ज़्यादा पानी इस बार हमारे पास है और जितना भी पानी ये अब गिरेगा ये हमारा एडिशनल होगा और उतने दिन हमारे बढ़ते जाएँगे। तो कहने का तात्पर्य ये है कि पिछले बार भी हम लोगों ने पूजा की थी, प्रभु ने हम लोगों की सुनी, पर्याप्त पानी यहाँ पर है, किसी प्रकार की कोई तकलीफ पर्यट जलाशय को लेकर नहीं जाएगी।
अभी तक कहाँ किन किन क्षेत्रों में एक टाइम पानी दिया जा रहा है अगर देखा जाए तो?
कुछ क्षेत्र जहाँ पर पर्यट और नहर के पानी को मिलाकर हम लोग दोनों टाइम पानी देते थे, रांझी का कुछ क्षेत्र है हमारा, वहाँ पर हम लोग एक टाइम पानी दे पा रहे हैं क्योंकि नहर का पानी बंद कर दिया गया है और जब नहर से पानी हम लोगों को मिलना बंद हो जाता है तब हम लोग को एक टाइम करना पड़ता है। नहर का पानी भी जैसे ही डैम का लेवल बढ़ेगा, नहर में पानी वापस आ जाएगा, तब तक नहर की रिपेयरिंग करना होती है, मेंटेनेंस करना होता है, इसलिए कुछ पंद्रह दिन ऐसे आते हैं जब बंद किया जाता है। डैम का पानी बढ़ेगा, डिंडोरी, मंडला, जबलपुर में जब पानी बारिश होती है तो डैम फुल हो जाता है, डैम जब ऊपर बढ़ता है तो नहर पे फिर पानी आता है, तो 10-15 दिन के लिए ऐसी स्थितियां बनती है जब एक टाइम पानी दिया जाता है। उसके बाद अभी मुझे ऐसा लगता है कि 5-7 दिन में थोड़ी ठीक ठाक बारिश होगी, दोनों टाइम पानी फिर से चालू हो जाएगा।
Audio Jungle.